मतलब जितने भी खाने से जुड़े हुए आइटम्स होते हैं, जिनसे खाना बनता है, वही ग्रॉसरी आइटम्स होते हैं। तो ग्रॉसरी आइटम्स को भी स्टोर करना चाहिए कूल और ड्राई प्लेस में। मतलब जो जगह है वो ठंडी होनी चाहिए और सूखी और साफ़ होनी चाहिए, जिससे जो खाना है वो स्पॉइल नहीं होगा मतलब ख़राब नहीं होगा। अवॉइड मतलब बचाना, ख़राब होने से वो बच जाएगा। Spoiling of food can also be prevented by following some preservation methods. This will avoid their wastage also. हमें जो है अभी ये तो बात थी कि खाना वेस्ट हो रहा है, पर खाना ख़राब भी हो जाता है कभी कभी तो उसके लिए क्या करना चाहिए? तो खाना जो ख़राब है उसको ख़राब होने से बचाने के लिए भी कुछ रास्ते हैं, वो कुछ बचाने के तरीके हैं जो कि अभी आगे हम पढ़ेंगे। और इनसे जो है वो फूड वेस्टेज और स्पॉइलिंग अवॉइड की जा जा सकती है, मतलब अवॉइड मतलब रोकी जा सकती है। चलिए इनको पढ़ लेते हैं। Drying. Some foods can be dried in the sun और on the fire to remove moisture so that they do not get spoiled like potato chips and dry chillies. जो ड्राइंग इसका फर्स्ट मेथड है उसका मतलब है सुखाना। कुछ ऐसे फूड होते हैं जिनको हम सन में या फिर फायर में रखकर सुखा सकते हैं, जिनसे उनका जो मॉइस्चर है वो हट जाएगा। मॉइस्चर होता है उनके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी होता है जिससे वो ख़राब हो सकते हैं, तो वो जो मॉइस्चर है वो हट जाएगा जिससे वो ख़राब नहीं होंगे। इनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं पटैटो चिप्स और ड्राई चिलीज़। आप सबने सुना होगा, आपकी मम्मियाँ को भी देखा होगा कि वो जब आलू के चिप्स बनाती हैं तो वो आपके घरों के ऊपर छत पर जाकर सन की रेज में उनको रख देती हैं और फिर थोड़े टाइम बाद वापस लाती हैं। इसीलिए क्योंकि जो खाना होता है, कुछ ऐसे खाने होते हैं जिनको सुखाना पड़ता है वरना वो ख़राब हो जाते हैं। और ड्राई चिलीज़ भी हम लोग चिलीज़ भी तो सुखाते हैं, लाल मिर्च, हरी मिर्च, बहुत सारी चिलीज़ भी तो सुखाते हैं धूप में ऊपर छत पर जाकर। आपकी मम्मियों ने वो भी सुखाई होंगी, आपने देखा होगा। तो मतलब कुछ खाने ऐसे होते हैं जो सुखाकर ही उनका मॉइस्चर हट जाता है, जिससे वरना वो ख़राब हो सकते हैं, लेकिन मॉइस्चर हटाकर वो ख़राब नहीं होते। Freezing. It is another way of preserving food like seafood and meat at very low temperatures as microbes have difficulty surviving at such low temperatures. अब जो है फ्रीजिंग इसका दूसरा मेथड है। फ्रीजिंग में क्या होता है, प्रिजर्व करते हैं फूड को। प्रिजर्व मतलब रखते हैं किसी ठंडी प्लेस पर।
कैसे फ़ूड को रखते हैं? मतलब सी फ़ूड होता है, मीट होता है, ऐसी चीज़ों को बहुत कम टेम्परेचर पर रखते हैं जो, क्योंकि वहाँ पर लो टेम्परेचर्स में क्या होता है, जगह बहुत ठंडी रहती हैं। और जो माइक्रोब्स होते हैं, माइक्रोब्स क्या होते हैं, जर्म्स होते हैं खाने में, वो ठंडी जगहों पर सर्वाइव नहीं कर पाते, मतलब ज़िंदा रहने में उन्हें काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है इतने लो टेम्परेचर्स पर। लो टेम्परेचर मतलब जहाँ पर जगह बहुत ठंडी होती है, इसलिए चीज़ों को फ्रिज में भी रखा जाता है, रेफ्रिजरेटर में, और उनको फ्रीज़ भी किया जाता है। इसीलिए फ्रीजिंग भी इसका एक रूल है, क्योंकि जो माइक्रोब्स हैं वो खाने में जर्म्स होते हैं जो खाने को स्पॉइल कर देते हैं, इसलिए जो है खाने को प्रिजर्व रखा जाता है, मतलब बचा कर रखा जाता है फ्रीजिंग के मेथड से। Fermentation. It is a naturally occurring process in which a natural food is converted into another form by microbes. Although a food spoils in this process, it results in another edible product like cheese from milk. Fermentation में क्या होता है फ्रेंड्स, ये इसमें हमें कुछ भी नहीं करना पड़ता है, ये अपने आप नेचुरली हो जाता है। अकरिंग मतलब अपने आप हो जाता है। ये प्रोसेस खानों में अपने आप हो जाती है, खाने की चीज़ों में हमें कुछ नहीं करना पड़ता है। इसमें होता क्या है?